गुरुर रम्हा, गुरुर विश्णू, गुरुर देवु महेश्वरहा, गुरुर शाक्षात, प्रभ रम्हा, तस्मे श्री गुरुदे नम्हा, नमस्कार मैं पंडित अनुरागुरु जी, आज हम बताएंगे कालसर्प दोश के बारे में, कालसर्प दोश की पूजा कहां पर होती है, इसका मुरत कब होता है, कितना खर्चा आता है, और पूजा में सामगरी क्या-क्या लानी पड़ती है, सबसे प्रथम में, नीचे नमबर दिया गया है, पंडित अनुरागुरु जी का, वहां से जाकर के संपर्ग कर सकते हैं, मुरत मंगवा सकते हैं, सबसे प् कुशावर्त कुंड लेकर के जाएंगे, कुशावर्त कुंड में जाने के बाद में सनान करना है, सनान ध्यान होने के बाद में मंदिर का दर्शन, उसके बाद में पंडित जी से बात होई है, उनके आश्रम में जाने के पश्षाद, सबसे प्रथम में, पूजा में बैठन के लिए जो वस्तर लेकर के आये हैं उसको धारन करना है हाथ पैध होना है उसके बाद में पूजन स्टार्ट करना है सबसे प्रथम में पूजन में क्या क्या होगा सबसे प्रथम में 15-20 मिनट का देवा दिदे महादेव जी का रुद्राविशेक होगा उसके बाद में गणे पूजन होगा नवगरह जी का पूजन और देवादी देम महादेव जी का पूजन होगा और उसके बाद में आपके पूजा में नो चांदी के नाग दो राहू केतु की प्रतिमा रहे कि एक चांदी का गाय रहेगा उनका प्रान पतिष्ठा करके पंचोप चार अभिशेक करके होम हवन किया जाएगा हवन होने के बाद में आपको चांदी के नाग नागिन दिये जाएंगे जो कि कुशावर्त कुंड में विसरजन करना है ये होती है काल सर्प दोष पूजा की विधी और जानकारी के लिए नीचे नंबर दिया गया है पंडित अनुराग गुरुजी का वहां से जाकर के संपर्ग कर सकते हैं जानकारी ले सकते हैं ओम नमस्षिवाय जी